नमस्कार। दोस्तों, कुछ समय पहले हमने warts को दूर करने के लिए एक एक्सटर्नल एप्लीकेशन का फार्मूला आप लोगों को दिया, जिसमें हमने दो होम्योपैथिक मदर टिंचर को मिलाकर warts यानी कि मस्से पर लगाने की सलाह दी। उस वीडियो को आप लोगों का बहुत आशीर्वाद मिला, बहुत प्यार मिला और लोगों के कमेंट आए कि उनको इस मिक्सचर के बहुत ही शानदार रिजल्ट मिल रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने ये बोला कि सर हम इसके साथ क्या इंटरनल मेडिसिन ले सकते हैं, अंदर से खाने की मेडिसिन ले सकते हैं। बहुत से न्यू होम्योपैथिक डॉक्टर जो नई नई मेडिसिन पढ़कर आते हैं, उन लोगों ने भी अपना दुख दर्द हमारे साथ शेयर किया व्हाट्सएप चैट पर कि सर हमें कोई एक ऐसा फार्मूला मिल सकता है जहां पर हम शुरुआती स्तर पर warts के मरीजों को दे सके। दोस्तों, आज का ये जो दूसरा वीडियो है ये इन्हीं सब लोगों के लिए या उन लोगों के लिए जो warts की किसी एक पर्टिकुलर मेडिसिन तक नहीं पहुंच पाते। आप लोगों को मैं आज एक ऐसा फार्मूला दूंगा जिसे आप किसी भी प्रकार के warts पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट है, परंतु आप कुछ बातों को ध्यान में रखिए। सबसे पहली बात कि इसके 100% रिजल्ट नहीं है, ना ही दुनिया में कोई ऐसी दवाई बनाई बनी है जो किसी पर्टिकुलर डिसीज पर सभी की सभी केसेस में 100% रिजल्ट दे। इस फार्मूले के भी 100% रिजल्ट नहीं है क्योंकि warts के अलग अलग प्रकार होते हैं, कुछ स्किन से जुड़े होते हैं, कुछ लटके होते हैं, कुछ जो है ठोस होते हैं, कुछ नरम मुलायम होते हैं, कुछ गड़ने वाले कांटे जैसे होते हैं, कुछ में ब्लीडिंग होती है, कुछ में नहीं होती है। और जगह के हिसाब से यदि अलग अलग जगह पर है तो भी warts के हिसाब से होम्योपैथी में मेडिसिन अलग अलग होती है। आप देखेंगे तो लाल कलर के warts होते हैं, तो काले कलर के warts होते हैं, कुछ तिल से मिलते जुलते warts होते हैं। इस प्रकार से आप देखेंगे तो warts के बहुत प्रकार होते हैं और सबके लिए होम्योपैथी में अलग अलग मेडिसिन है। कुछ खास खास मेडिसिन की बात करें तो सबसे खास thuja, causticum, dulcamara, antim crude, sulphur, इसी तरह से नाइट्रिक एसिड, बहुत मेडिसिन आपको मिल जाएंगे। परंतु दोस्तों, आप सभी की उलझनों को दूर करते हुए warts का ये जो दूसरा वीडियो है ये एक पर्टिकुलर ट्रीटमेंट के लिए है जिसे आप सभी प्रकार के warts के मरीजों में शुरू में अप्लाई कर सकते हैं और इसके आपको दोस्तों नो डाउट बहुत शानदार रिजल्ट मिलेंगे। 80% केसेस में आपका किसी भी प्रकार का warts होगा, ये जो फार्मूला मैं आपको दे रहा हूं इसे आप ध्यान से सुनिएगा। इसमें मैं स्टेजेस बताऊंगा आपको किस तरह से यूज करना है। आप इसे यूज कीजिए और आप देखेंगे कि 80% warts के केसेस, साथ में आपको वो जो एक्सटर्नल एप्लीकेशन मैंने बताया है वीडियो में उसका यूज करना है, तो आप देखेंगे कि किसी भी प्रकार के warts के केसेस जो ठीक हो जाएंगे। बात करते हैं फार्मूले की। देखिए, आपके पास कोई भी मरीज आता है किसी भी प्रकार का warts लेकर, आपका अध्ययन अभी संपूर्ण नहीं हुआ है, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि मैं इसे क्या ट्रीटमेंट प्लान दूं, आप कॉन्फिडेंट नहीं है अपने ट्रीटमेंट के लिए, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि मुझे कितने दिनों बाद मेडिसिन चेंज करना चाहिए, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि अब मुझे पोटेंसी बदलना है या मेडिसिन ही चेंज करना है, तो आप ये फार्मूला नोट भी कर लीजिए और कल से अपने मरीजों पर ट्राई करके देखिए। इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको कैसे रिजल्ट मिल रहा है।
चलिए तो इस ट्रीटमेंट प्लान को शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हम ना लक्षणों पर जा रहे हैं, ना ही हम warts डिसीज में जा रहे हैं, आपको सीधे हम ट्रीटमेंट प्लान यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो यहाँ पर आप मेरे हाथ में देखेंगे तो ये thuja 30 सी पोटेंसी यानी 30 पोटेंसी में है। फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर thuja 200 पोटेंसी में दिखेगी। यहाँ पर एक तीसरी मेडिसिन है मेरे पास thuja 1000 यानी 1M potency में। और चौथी मेडिसिन दोस्तों यहाँ पर आपको दिखेगी causticum 200 पोटेंसी में। केवल ये चार दवा आपके 80% केसेस, साथ में वो एक्सटर्नल एप्लीकेशन है ना, ये आपके किसी भी प्रकार के warts के 80% केसेस को ठीक कर देगी विद इन वन मंथ, एक महीने के अंदर। पर इसका एक तरीका है दोस्तों, ठीक है। अब आपको इसको यूज कैसे करना वो आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई भी warts में मेडिसिन देना है तो thuja 30 मेडिसिन का यूज करना है। thuja 30 देने का तरीका है, आपको इसकी चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को लगातार एक हफ्ते तक देना है। यदि व्यक्ति इस डाइल्यूशन में नहीं लेता है, ग्लोबुल्स में यानी कि दाने में लेता है, तो आप दाने में डाल के दीजिए, मात्रा वही रहेगी, पांच से छह गोलियां सुबह और शाम लगातार सात दिन तक देना। मैं यहां पर आपको केवल एडल्ट की डोज बता रहा हूं। इस प्रकार से सात दिन बाद जब आप देखेंगे तो आपको पेशेंट को फिर से एग्जामाइन करना है। फिर से एग्जामिन करने के बाद दोस्तों यदि आपको उसके warts जो है वो वापस से छोटे होते नजर आते हैं या मरीज बोलता है कि हाँ मुझे फायदा दिख रहा है, तो आपको thuja 30 ही कंटिन्यू चलने देनी है, इसमें कोई चेंज नहीं करना है। साथ में आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए जो मैंने आपको बताया है थूजा का क्यू प्लस सेवाइना का क्यू, वो मिला करके warts पर लगवाना है। इस प्रकार से यदि इसी से ठीक हो जाते हैं तो सबसे बेटर बात है। सात दिन बाद यदि हम मरीज को बुलाते हैं और वो हमसे बोलता है कि हमें किसी प्रकार का रिलीफ नहीं मिला, तो दूसरे नंबर पर हम मेडिसिन यूज करेंगे thuja 200। अभी आप ध्यान से सुनिएगा, thuja 30 हम सुबह शाम दे रहे थे, thuja 200 को हम दिन में एक बार यूज करेंगे। thuja 200 दिन में एक बार चार से पांच बूंद डायरेक्ट मरीज के जीभ पर देंगे। समय कोई भी ले सकते हैं, जिस दिन आपने मतलब पहले दिन आपने जिस समय पे दिए अगले दिन भी आपको लगभग उसी समय पर देना है। आधे घंटे एक घंटे का अंतराल हो सकता है, पर ऐसा ना हो कि आज सुबह दिया तो कल शाम को दे रहे हैं, इस टाइप से नहीं, एक ही टाइम पे आपको सात दिनों तक लगातार लेना है। यदि thuja 30 दवा ने असर नहीं किया तो thuja 200 दवा असर करेगी। यदि मान लो इसके बाद आपको प्रोसेस वही करनी है, पेशेंट को बुलाकर पूछना है, यदि warts रिग्रेस हो रहा हो, छोटे हो रहा हो, झड़ रहा हो तो ठीक है इसे कंटिन्यू रखें, पूरे साफ हो जाएंगे। यदि नहीं होते हैं तो फिर इसकी अगली स्टेज। इसके साथ भी आप ध्यान दें, थूजा का मदर टिंचर और सेवाइना का मदर टिंचर आपको पूरे ट्रीटमेंट में साथ में एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए देते रहना। यदि मान लीजिए thuja 200 के सात दिन देने के बाद भी मरीज को कोई रिलीफ नहीं मिलता तो फाइनल ये जो ट्रीटमेंट का प्लान है उसमें आपको यूज करनी है thuja 1000 यानी कि 1M medicine. इसको देने का तरीका भी ध्यान रखिए, thuja 1M आपको देनी है केवल हफ्ते में एक बार। तो जनरली हम प्रीफर करते हैं संडे के दिन thuja 1M देना। thuja 1M Sunday के दिन देना है, परंतु असली चीज अब शुरू होती है। यहां पर केवल thuja 1M का यूज नहीं करना है, संडे के दिन देना है thuja 1M। फिर इस thuja 1M 4 से 5 ड्रॉप जो है आप डाल दीजिए, या वही दाने में दे रहे हैं तो 5 से 6 गोलियां जो है आप मरीज को दे दीजिए हफ्ते में एक बार। मतलब जैसे आप रविवार के दिन देते हैं तो रविवार के पूरे दिन में कभी भी एक बार दे दीजिए। अगले रविवार तक आपको बीच में causticum 200 जो है सुबह और शाम या तो 4-4 गोलियां या 4-4 बूंद देना है, समझ गए। फिर जैसे ही संडे आता है आपको संडे के दिन वापस से thuja 1M की 4 से 5 बूंदे मरीजों के जीभ पर डालनी है। कहने का तात्पर्य है कि आपको हफ्ते में एक बार thuja 1M देना है और बीच के 6 दिनों में causticum सुबह शाम देना है 4-4 गोली। जिस दिन thuja आप दे रहे हैं उस दिन आपको causticum नहीं देना। ऐसा आप करेंगे तो पहले हफ्ते ही आप देखेंगे कि warts बहुत ज्यादा रिग्रेस हो गए। कभी कभी तो ऐसा होगा कि thuja 1M की बूंद डालने के बाद causticum को लेते हुए 2 से 3 दिन होंगे और warts गायब हो जाएंगे। आपके लिए भी आश्चर्यजनक रहेगा और मरीज के लिए कि कल तक तो ये छोटे भी नहीं हो रहे थे और अचानक कैसे गायब हो गए। बहुत सारे मिरेकल्स दोस्तों होम्योपैथी में देखने को मिलते हैं, परंतु सभी केसेस में नहीं देखने को मिलेगा। आप इससे एक्टिव, साथ में आपको याद रखिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूं, मदर टिंचर एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए जरूर देना है thuja Q plus Sabina Q. उस पर बना हुआ वीडियो आप हमारी चैनल पर जाकर देखेंगे, आपको मिल जाएगा, डिटेल में देख लीजिएगा हमें कब कौन सा मदर टिंचर किस क्वांटिटी में मिला करके यूज करना है। तो वापस आते हैं इस फार्मूले की तरफ दोस्तों। तो जैसे ही आप thuja 1M और causticum यूज करेंगे तो डेफिनेटली ये 7 दिनों के अंदर झड़ जाएंगे। यदि जिद्दी केसेस होंगे तो 15 दिन लेंगे। इस प्रकार से आप देखेंगे thuja 30 को 7 दिन, thuja 200 को 7 दिन और thuja 1M के को जो है आप 15 दिन तक यूज करेंगे। इसमें 80% केसेस में कैसे भी warts होंगे वो पूरी तरह से गायब हो जाएंगे। साथ में एक्सटर्नल एप्लीकेशन यूज करिए। दोस्तों उम्मीद करूंगा वीडियो में देखी जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।